नमस्कार। आज मैं आपके सामने सीज़न सेवन का अंतिम एपिसोड तीन सौ पचासवां तीन सौ पचासवां पार्ट लेकर उपस्थित हुआ हूँ। सबसे पहले मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, खेद है मुझे कि मैं 19 तारीख के बाद से आपके सामने आ नहीं पाया और इसकी पूर्व सूचना मैं आपको दे नहीं सका। मैं दरअसल मैंने उस दिन सोचा था कि मैं आपको बता दूँगा कि एक अपनी भांजी की शादी में मैं प्रयागराज यानी इलाहाबाद जा रहा हूँ और तीन दिन तक नहीं रहूँगा, लेकिन बात करते करते ये बात मेरे दिमाग से एकदम उतर गई और मैं आपको बता नहीं पाया। तो इसके लिए मेरा खेद प्रकाश, मेरा मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। जब कल उसकी विदाई हो गई 21 तारीख को, उसके बाद मैं प्रयागराज यानी इलाहाबाद से लखनऊ के लिए चला, लेकिन कल देर रात हो गई लखनऊ पहुँचने में। इसकी वजह से कल मैंने कल के लिए ही सोचा था, लेकिन कल ये एपिसोड मैं अपलोड नहीं कर पाया। जिस दिन मैं इलाहाबाद यानी प्रयागराज पहुँचा अपनी बहन के यहाँ, मेरी मुझसे छोटी बहन है और उसकी तीन लड़कियाँ हैं, उसकी अंतिम लड़की का विवाह था। वहाँ पहुँचा और बैठा रहा, सामने मेरे एक अखबार दिखाई पड़ गया। हमारे ख्याल से अट्ठारह का था या उन्नीस का था, जो मुझे लगता है कि अट्ठारह या उन्नीस का ही रहा होगा। उसमें कुछ समाचार शादी विवाह से संबंधित था, लेकिन उसके पहले मैं ये समाचार के बारे में बता दूँ। उसके पहले मैं ये बता दूँ कि इस साल जो लगन है, सहालग है, मुहूर्त है, वो पंद्रह नवंबर से शुरू हुआ। आजकल तो इंटरनेट पे हर चीज़, हर बात आती है और आप लोग अपडेट भी होंगे कि पंद्रह नवंबर को तुलसी विवाह था इस साल का, और उसी दिन तुलसी माता और शालिग्राम का विवाह हुआ था, ऐसा व्हाट्सएप पर बराबर आता रहा। इसकी पूरी जानकारी मुझे नहीं थी। वहाँ जाने पर ये पता लगा कि क्यों इस सीज़न में इतनी शादियाँ हैं और क्या इसकी वजह है। एक पुराने जानकार हमारे रिश्तेदार, इन्होंने ये बताया कि पंद्रह को तुलसी विवाह था, उसके एक दिन पहले जेठावनी उठावनी कौन सी एकादशी बताते हैं, एक दिन पहले थी, और पंद्रह को ये विवाह था। उसके बाद यानी उस विवाह के दिन से ही शादी ब्याह का लग्न ये शुरू होता है, साहलग शुरू होती है।
और ये पंद्रह दिसंबर चौदह दिसंबर तक रहेगा। चौदह पंद्रह नवंबर से चौदह दिसंबर तक। चौदह दिसंबर को अधिमास यानी मलमास यानी ख़राब महीना शुरू होगा और उस समय कोई शादी ब्याह नहीं हो सकती। चौदह जनवरी तक जिस दिन खिचड़ी यानी कि मकर संक्रांति होती है। कुल मिलाकर कहने का आशय ये कि पंद्रह दिसंबर से पंद्रह नवंबर से चौदह दिसंबर तक शादियों का सीज़न है। आप जानते हैं कि पिछले दो साल से शादियाँ नहीं हो पा रही हैं। दोनों साल शादियों के सीज़न में कोरोना के मार की वजह से शादियों में रहने वाले जो बाराती हों या घराती हों, उनकी संख्या बहुत सीमित कर दी गई थी सरकारी आदेश से। कहीं पर पचास व्यक्ति, कहीं पच्चीस व्यक्ति और कहीं अधिकतम सौ व्यक्तियों की यह सीमा स्थानीय प्रशासन ने निश्चित की थी। इसलिए शादी विवाह उतने उत्साह से या उतने बड़े पैमाने पर या उतना उन्मुक्त वातावरण में नहीं हो पाए थे। इस बार यानी इसी चौदह नवंबर से और पंद्रह दिसंबर तक जो लग्न है, जो मुहूर्त है, जो सहालक है, उसमें जो शादियाँ हो रही हैं, आपने भी नोटिस किया होगा। दिल्ली की एक खबर में मैंने पढ़ा था कि एक ही दिन में छब्बीस हज़ार शादियाँ दिल्ली में हुई हैं। कारण यह है कि दो साल से जो शादियाँ टल रही थीं, वो सभी पूरा बैंड बाजा बारात के साथ और सड़कों पर बड़ी बड़ी लाइट्स जो उसकी शादियों की होती हैं, धूम धड़ाके, ढोल और बड़ी संख्या में नौजवान आपको डांस करते हुए दिखाई पड़ जाएँगे। वही पुराना गाना जो मेरी भी शादी में बजा था, आज मेरे यार की शादी है, उस पर आपको हर बारात में लोग थिरकते हुए और नाचते हुए मिलेंगे। मेरे कहने का आशय इस पूरा ये था कि यही बारातों से संबंधित अपराध का भी सीज़न है, विवाह के कार्यक्रम से संबंधित अपराध का सीज़न है। अपराध भी क्या, चोरी का। मैंने अपने पूरे इतने लंबे कैरियर में कभी भी इस सीज़न में ऐसा नहीं हुआ कि बिल्कुल कहीं चोरी किसी बारात में न हुई हो। लगभग हर सीज़न में मैं इस तरह की घटनाओं से रूबरू हुआ हूँ जो आ, मैंने उस दिन अखबार में पढ़ा था। अखबार में दो घटनाओं का जिक्र था। एक सोहबतिया बाग, एक कंजस्टेड इलाका है इलाहाबाद में, प्रयागराज में, और दूसरा कल्याणी देवी का। सोहबतिया बाग की खबर में ये लिखा हुआ था कि बारात जब विवाह स्थल यानी मैरिज लॉन के पास पहुँच रही थी, उसी वक्त कुछ जेब कतरों ने कुछ बारातियों की जेबें काट लीं और उनको भी महसूस तब हुआ जब वो बारात द्वार पे आ गई और वो लोग पंडाल में पहुँच गए जहाँ पर जयमाल होना था। कई बारातियों की जेबें कट गईं। पुलिस आई, इसकी रिपोर्ट की गई, लिहाजा अखबार में छपना ही था। दूसरी खबर उसी दिन की, मैं बता रहा हूँ, ये अखबार या तो अट्ठारह का था या उन्नीस का था। प्रयागराज सिटी एडिशन था अमर उजाला या दैनिक जागरण का। जो लोग वहाँ से संबंधित होंगे वो देख देख भी सकते हैं। दूसरा कल्याणी देवी मोहल्ले का, वो भी पुराना प्रयागराज का पुराना बसा हुआ घनी आबादी वाला क्षेत्र है। उसमें दिया हुआ था कि जो जो पंडाल जिसमें जयमाल होना था, जयमाल के बाद जब वर वधू एक साथ एक सोफे पर बैठते हैं, लोग आशीर्वाद देने के लिए उनके पास जाते हैं, सामने पचासों कैमरे लगे होते हैं और घर परिवार का कोई व्यक्ति जो उनको शगुन के लिफाफे या कोई जेवर इत्यादि देता है वर वधू को, उसको वो इकट्ठा करके एक जगह रखते हैं। कल्याणी देवी में ऐसे ही एक पंडाल में जिसमें शगुन का पैसा और कुछ जेवर इत्यादि छोटे मोटे जो गिफ्ट होते हैं जो बैग में रखे जा सकते हैं, वो बैग लेके कोई चोर चंपत हो गया। वहाँ भी ये बताया गया, दोनों खबरों में ये लिखा है कि छोटे छोटे बच्चे वहाँ आसपास देखे गए थे। तो मुझे ध्यान आया कि हमें आपको ये बता देना चाहिए कि सीज़न शुरू हुआ है, आप भी सतर्क रहें। इस गैंग को लिटिल चोर गिरोह कहते हैं और पूरे उत्तर भारत में शादियों के सीज़न में ये गिरोह सक्रिय हो जाता है। चूँकि किस्सागोई परिवार के सभी सदस्य, लगभग सभी सदस्य किसी न किसी शादी में जाएंगे या किसी के यहाँ उनके यहाँ भी शादियाँ होंगी, इसलिए उनको सतर्क रहने के लिए आ, उनको सतर्क रहने के लिए मैं ये बता रहा हूँ कि ये घटना 18 और 19 तारीख को प्रयागराज के दो स्थानों पर हुई। उससे मुझे ध्यान आया कि बहुत जगह ऐसा बहुत जगह ऐसा लगभग सभी जगह जहाँ जहाँ मैं तैनात रहा हूँ वो ऐसा हुआ था। एक घटना जिसमें हमें इस गैंग की पूरी जानकारी हो पाई वो मैं आपको बताऊंगा। मेरी अलीगढ़ में जब मैं एसएसपी था तो गांधी पार्क थाना क्षेत्र में, गांधी पार्क थाने से थोड़ा पहले दाहिने हाथ को एक बड़ा सा मैरिज लॉन है जिसे मैं जिसका नाम मैं भूल रहा हूँ।
वहाँ पर शादी उसका जयमाल का कार्यक्रम हो गया, वर वधू बैठे, लोग फ़ोटो खिंचा रहे थे। उनके परिवार की दो महिला सदस्य और एक पुरुष संभवतः वहाँ पास में जो लोग शगुन दे रहे थे लड़का या लड़की को, वो इकट्ठा करके एक बैग में रख रहे थे। इसी बीच में उन्होंने ध्यान दिया कि उनका एक bag, दो बैग गायब हो गया। एक में छोटा बैग था, एक जिसमें जेवर इत्यादि रखे थे और दूसरा जिसमें शगुन के लिफाफे रखे थे। ये दोनों गायब हो गए। किसी मेल मेंबर ने भी ध्यान दिया कि बैग कहाँ गए। बैग गायब होने के दो एक मिनट के भीतर ही आ, ये नोटिस कर लिया गया। परिवार, जिस परिवार की शादी थी, उसके यंगस्टर्स जो लड़के वो भी भाग के आए। उन्होंने पहला काम किया, एक ही उसका गेट था, एंट्री एग्जिट दोनों का, उस गेट को बंद कर दिया। लड़के वहाँ इकट्ठा हो गए। फ़ौरन भाग के जो इनका कंट्रोल रूम था, सीसीटीवी लगी हुई थी उस मैरिज गार्डन में, वहाँ पर गए। उन्होंने देखा एक आठ साल का, सात या आठ साल का एक लड़का पहले आगे पीछे होता रहा, देखता रहा। जो महिलाएँ उसको रख रही थीं उनकी निगाहों पे उसकी नज़र पड़ी हुई थी। जैसे ही उनकी निगाह सामने वाले किसी आने वाले पे टिकी, दोनों बैग धीरे से उठाया और वहाँ से पीछे वाला जो पंडाल का पर्दा होता है, कर्टेन होता है, उसको उठाकर पीछे की तरफ भाग गया। फिर वो साइड से, जो पंडाल के साइड से जो आने जाने का रास्ता होता है, उससे बाहर निकला गेट की तरफ। वहाँ पर एक और आठ नौ साल का लड़का मिला, एक बैग उसको पट, पकड़ा दिया। और गेट पर पहुँचते पहुँचते एक ख़राब गंदे कपड़ों में मैली कुचैली सी महिला थी, दोनों बैग उसको पकड़ा दिए। और जब बच्चों ने गेट बंद किया था, वो टाइम भी सीसीटीवी में रिकॉर्डेड था, उससे करीब तीन मिनट पहले ये तीनों बाहर हो गए। तो जिज्ञासु, जवान और उत्साहित लड़के जो थे, इनको लगा कि अब हम बहुत नज़दीक हैं, आज इनको जाने देने का कोई सवाल नहीं उठता है। ये अति उत्साही लड़कों ने फ़ौरन अपनी मोटरसाइकिल निकाली और गांधीनगर थाने के सामने वाली जो रोड है उसके बाएं और दाएं दो दो तीन तीन लड़के भागे, क्योंकि उन सब ने उस महिला और उन दो बच्चों की तस्वीर देखी थी। करीब तीन किलोमीटर शहर की तरफ जाने वाले रास्ते पर एक बैटरी रिक्शा, जिसको टिर्री कहते हैं वहाँ स्थानीय भाषा में, उसमें वो दोनों लड़के और महिला दिखाई पड़ गए। वो अकेला था मोटरसाइकिल वाला, उसने फ़ोन करके बाकी लड़कों को बुला लिया कि मिल गए, और आगे जाके घेर के तीनों को पकड़ लिया। पुलिस भी आ गई। वो दोनों बैग, एक जिसमें शगुन के लिफाफे रखे थे और दूसरे जिसमें छोटे मोटे जेवर जो लोग देने आते हैं वर वधू को, वो रखे हुए थे। दोनों मिल गया। दोनों लड़के उन महिलाओं को थाने पर लाया गया। बच्चे नाबालिग थे, इसलिए उनके साथ कोई बहुत ज़्यादा श्रेणीबद्ध पूछताछ की संभावना कम थी। महिला से पूछना शुरू किया गया। महिला ने पहले जो अपना नाम पता बताया, टेलीफोन से कंफर्म किया गया, उस नाम पते की महिला या वो गांव जो उसने बताई थी वहाँ था ही नहीं।
फिर महिला कांस्टेबल्स और महिला पुलिसकर्मियों ने श्रेणीबद्ध पूछताछ शुरू कर दी। तब उसने बताया कि हम सभी लोग मध्य प्रदेश के राजगढ़ के पास दो तीन गाँव हैं, वहाँ के रहने वाले हैं। उस साल जब ये सहालक शुरू हुई थी, उसके लगभग तीन चार दिन पहले सत्ताईस लोग उस गाँव से अलीगढ़ पहुँचे थे, ट्वेंटी सेवन। और शहर के अलग अलग होटलों में, चार होटलों में ये रुक गए। मोडस ऑपरेंडी जो उसने बताया, अच्छा जब उसने बताया कि फ़लाँ फ़लाँ होटल में हम लोग रुके हुए हैं, सारी पुलिस पार्टियाँ दौड़ाई गईं और इन सभी को सत्ताईस पूरे वहाँ नहीं मिले, पाँच को छोड़ के सब मिल गए, सबको थाने पर लाया गया। मेल मेंबर जो थे उसमें बच्चों को छोड़कर, क्योंकि उसमें बारह पाँच औरतें और बारह कम उम्र के बच्चे थे, शेष सभी वहाँ उसमें यंगस्टर्स पच्चीस तीस साल के थे। पूछताछ शुरू हुई, तुम कब आए थे यहाँ, कैसे इस शादी के स्थल पर पहुँचे, किसने बताया? तो उसने बताया कि साहब हर साल उन मध्य प्रदेश के राजगढ़ और मध्य प्रदेश के गुलखेड़ी, मध्य प्रदेश के ही और आसपास के वहाँ दर्जनों गाँव में ये ट्रेंड लड़के हैं, संगठित गिरोह है, ये वहाँ से अलग अलग शहरों के लिए निकलते हैं, खासकर उन शहरों के लिए। और ये सांसी जाति के जो बावरिया से अलग होते हैं, क्रिमिनल ट्राइब्स के लोग थे। वहाँ से गांव के बीस बीस पच्चीस पच्चीस झुंड बना के गाड़ियों से यानी ट्रेन से ये हरियाणा, कभी कभी महाराष्ट्र, कभी उत्तर प्रदेश के अलग अलग बड़े शहरों में और बड़ी संख्या में दिल्ली को जाते हैं, वहाँ होटलों में रुकते हैं। फिर सहालग यानी लग्न के समय में या विवाह के इस बहुत ही घनघोर सीज़न में जो कैटरर्स होते हैं, एक एक दिन में वो एक कैटरर, मान लिया नामी कैटरर है तो एक दिन की चार शादियों की बुकिंग कर लेता है। उसे आदमियों की सख्त ज़रूरत होती है, वेटर्स की जो सर्व करेंगे, बर्तन धोने वालों की, सफाई करने वालों की, और जो उसमें नीचे स्पिरिट के लैंप जलाए जाते हैं उसमें स्पिरिट भरने की, बहुत ढेर सारे काम कैटरर के पास होते हैं जो जिसको करने के लिए तो अपने समुदाय के लोगों से कैटरर से संपर्क करते हैं। वो फ़ौरन हाँ कह देता है, कम पैसे में भी ये वहाँ काम करना शुरू कर देते हैं। जैसे ही वहाँ पहुँचते हैं इन्हें अंदाज़ा लग जाता है कि कौन कौन सी शादियों में हमारा कैटरिंग का ये जो कैटरर है ये कहाँ कहाँ बुक किया गया है। बातचीत में ही उन्हें अंदाज़ हो जाता है कि कौन मोटी पार्टी है, कौन कमतर लोग हैं, कौन कहाँ पर ज़्यादा लोग आएंगे। जैसे उसको यह साहब यहाँ पे दो हज़ार प्लेट का ऑर्डर है, इसका मतलब बड़ी शादी है, इम्पॉर्टेंट लोग हैं। जहाँ सिर्फ 500 प्लेट का खाना है तो उससे अंदाज़ लगा लेते हैं कि बहुत कमज़ोर लोग होंगे या ज़्यादा पैसा हमको यहाँ नहीं मिल सकता। उनके अपने पैमाने होते हैं ये नापने के लिए उन्हें कहाँ अटैक करना है।
और वो आदमी जो उस कैटरर के यहाँ होगा, वो कोशिश करेगा कि उस दिन, जिस दिन वो शादी है या उस दिन जहाँ इनके परिवार के लोग जा रहे हैं, जहाँ उनके ट्रेंड लड़के जा रहे हैं, वो उस जगह न जाके कहीं और रहे, वो उसमें कभी शामिल नहीं होता। ये बच्चे वहाँ पहुँच जाएँगे और वहाँ अपना काम शुरू कर देंगे। जब सभी को पकड़ लिया गया तो उन्होंने अलीगढ़ के उस सहालग में पाँच चोरियों को कबूल किया। सब जगह पता किया गया, कहीं पर यह मुकदमा लिखा गया था, कहीं मुकदमा नहीं लिखा गया था, लेकिन इन पाँचों जगहों पे जहाँ इन लोगों ने बताया उनकी चोरियाँ हुई। उनसे पूछा गया कि ये माल कहाँ गया, सब रुपए का बैग या गहने का बैग कहाँ गया। उन लोगों ने बताया कि साहब हम सभी लोग होटल में हैं, जैसे ही आ, किसी शादी विवाह से उनको सामान अच्छा मिल जाता है, वो उसी समय फ़ौरन जो उनका मेल मेंबर, मैच्योर मेंबर 20-25 साल का है, वो उसको एक दूसरे पैकेट में करके, दूसरे बैग में करके उसे दे दिया जाता है और वो स्टेशन निकल जाता है विद इन फाइव मिनट्स, और अपने गांव या अपने शहर की तरफ जाने वाली किसी भी ट्रेन में वो बैठने के लिए उनका बहुत, उनको बहुत ट्रेनों का ज्ञान है। अगर वो बहुत देर में आ रही है तो दिल्ली की किसी ट्रेन में बैठ जाएगा और दिल्ली से अपने यहाँ मध्य प्रदेश में अपने ज़िले में जाने की जो गाड़ी होगी उसको पकड़ लेगा। तो इन पांच चोरियों का जो सामान था, पांच अलग अलग लोग उसी दिन अपने गांव लेके चले गए। शेष लोग तब तक वहाँ रहते जब तक कि ये मुहूर्त या ये सहालक या ये लगन ख़त्म नहीं हो जाती। ये इनका मोडस ऑपरेंडी था। अब इस पूरे समारोह में जो मेरी नौकरी के दरमियान, मेरे कैरियर के दरमियान कहाँ कहाँ पे ये लोग वार करते हैं वो मैं आपको सिलसिलेवार बताऊंगा। पहला तो जब बारात आके किसी जगह पर रुकी, रुकने वाली जगह को जनवास कहते हैं कि वहाँ रुक जाएंगे, वहाँ लोग तैयार होंगे। शाम के समय जब वो बारात निकलने का समय होगा, तैयार होके बारात लेके आगे जाएंगे। वहाँ पर लड़की को चढ़ाने के लिए चढ़ावे का गहना रखा जाता है किसी एक कमरे में। लड़की के आभूषण, लड़की के को चढ़ाने वाले गहने इत्यादि रखे जाते हैं। वहाँ ये रैकी करेंगे, छोटे छोटे वही आठ नौ साल के बच्चे। अगर दांव वहाँ लग गया पानी पिलाने के बहाने, या बच्चे को देख के किसी ने पूछा क्यों भाई पानी कहाँ है, उसने कहा साहब एक मिनट में आता हूँ। इतने ट्रेंड हैं ये लिटिल चोर गिरोह के ये गैंग मेंबर्स। अगर दांव लग गया तो उसे लेके भागेंगे, दांव नहीं लगा तो वहीं से ये सब इकट्ठा होके बारात के साथ साथ चलना शुरू कर देंगे।
ये डांस करने में भी बहुत माहिर हैं। किसी भी बारात में बाहरी लड़के आप देखें, कम उम्र के, जो अचानक बीच में आके आकर्षक डांस करना शुरू करते हैं, लोग उनको देखते हैं, तालियाँ बजाते हैं। लोग सोचते होंगे घरात का होगा, बाराती सोचेंगे कि घर वालों, लड़की वालों का है, और लड़की वालों के को पता ही नहीं है उनको, अगर उनमें से कोई लोग हैं तो उनको लगता है बारात में कोई आया है, हो सकता है इनके नौकर का बेटा हो। और बारातियों को क्या कहूँ मैं, आप कोई बारात ऐसी नहीं देखेंगे कि नाचने वालों पे वो नोट न लुटाते हों, रुपए दस दस बीस बीस सौ सौ जैसी जो बारात की स्थिति होगी। रिश्तेदार लड़के के चाचा, भाई, ताऊ, मामा, फूफा को छोड़कर, फूफा हमेशा इस तरह की शादियों में, क्योंकि वो खुद भी बेचारा बारात लेके वहाँ आया रहा होगा और उसके मन में तमाम चीज़ें गांठ बांध के रखा होगा वो, तो वो कभी पैसा निकाल के लुटाएगा नहीं, लेकिन बाकी लोग लुटाते हैं। और जब वो पैसे ज़मीन पे गिरते हैं तो यही लड़के किसी को धक्का दे के आगे निकलते हैं या उस पैसे की तरफ हाथ बढ़ाते हैं या झुकते हैं। जैसे ही वो धक्का दें किसी को, आप अपनी पर्स ज़रूर टटोल लीजिए, क्योंकि यही मोडस ऑपरेंडी है। दो लोग होंगे, एक को हल्का सा धक्का देंगे पीछे से, दूसरा उनका पर्स निकाल लेगा, और वो जो सामने गया है उसको देख के धक्का खाने वाला व्यक्ति ये सोचेगा कि शायद ये पैसा लेने के लिए, जो पैसा लुटाया जा रहा है उसको पकड़ने के लिए नीचे की तरफ भाग रहा है। और बारात दरवाजे पर लगते लगते चार से दस लोगों की पर्स गायब हो चुकी होगी। ये दूसरी जगह है जहां बारात से होने वाले चोरी का ये क्राइम किया जाता है। फिर तीसरी जगह है जयमाल वाला स्टेज। जयमाल हो गया, पचासों सामने फोटोग्राफर, वीडियोग्राफर और तमाम लोग खड़े होते हैं, फोटो खींचते रहते हैं। उसके बाद फिर रिश्तेदारों का सोफे के पीछे लाइन से खड़े होने का सिलसिला शुरू होता है। पहले लड़के वाले यानी बारात वाले खड़े होते हैं, फिर लड़की वाले खड़े होते हैं। जो आता है, जो जिसकी तरफ का है, वो एक लिफाफे में कुछ शगुन ज़रूर वो लड़की या लड़के को देता है। दोस्त यार टाइप के लोग होंगे तो वो सिर्फ बुके दे देंगे, लेकिन लड़का या लड़की दोनों ही वो पास में बैठे हैं किसी परिवारजन को, ज़्यादातर महिलाएं होती हैं, उनको वो पकड़ा देते हैं। उनको इंस्ट्रक्शंस होते हैं, या आपने खुद ही देखा होगा कि छोटे बैग रख के उसी में वो लिफाफे रखते जाते हैं। और जैसे घड़ी, अंगूठी, छोटे पैकेट जो ज्वेलरी के हैं, कभी-कभी लोग बता देते हैं कि साहब इसमें ज्वेलरी है, तो उसको एक अलग बैग, अलग बैग में रख लेते हैं। और ये लिटिल चोर गिरोह का जो सदस्य है वो वहीं आसपास देखता रहेगा। उसकी नज़र सिर्फ उस पर होगी कि सामने ये जो महिला जो इसकी रखवाली कर रही है या रख रही है, उसकी नज़र कहाँ है। ज़रा से ही उसकी नज़र में हेर फेर हुआ कि वो दोनों बैग गायब या एक बैग गायब।
तेज़ी से लेके जाएगा, दूसरे को पकड़ाएगा, दूसरा तीसरे को पकड़ाएगा और विवाह स्थल से बाहर हो जाएँगे। ये तीसरी जगह है जहाँ पर ये वैवाहिक कार्यक्रम में जो इस तरह की घटनाएँ होती हैं। चौथी जगह ये है उत्तर भारत में शगुन लेने के लिए लड़की वाला या लड़के वाला जहाँ पर ये प्रोग्राम हो रहा है, बिल्कुल प्रोग्राम स्थल से घुसते ही थोड़ा दाहिने या बाएँ एक मेज़ लगी होगी, उसमें परिवार के दो तीन लोग बैठे होंगे। आदमी जब खाना वाना खा के बाहर निकलता है तो जेब से लिफाफा निकालता है, वो उस व्यक्ति को दिया जाता है जो मेज़ लगाकर इसी काम के लिए बैठा हुआ है। उसके पास एक रजिस्टर होता है, लिफाफे पर नाम देखेगा, उसका नाम लिखेगा, उस लिफाफे को खोल के देखेगा कि एक सौ एक रुपये है कि दो हज़ार एक रुपये है, और फिर एक, एक बैग में उस लिफाफे को रख देगा। इस लिटिल चोर के ये छोटे गिरोह के लड़के ये वहाँ आसपास देखते रहेंगे। जरा सा वो बातचीत में मशगूल हुए, जरा सा वो उनका अटेंशन डाइवर्ट हुआ, बैग लेके भाग जाएँगे। ढूंढते रहिए आप। और उन्हें सीसीटीवी का कोई डर नहीं, वो जानते हैं कि मैं यहाँ का नहीं हूँ, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ये सौ बार हमारी फ़ोटो भी आएगी तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मैं यहाँ का हूँ ही नहीं। ऐसा उनको ट्रेंड किया जाता है, ऐसा उनको बताया जाता है। और जो उठाने वाले बच्चे हैं वो फर्स्ट टाइमर कभी नहीं होते, टाइम टेस्टेड होते हैं। इसके पहले चार छः दस बारात में वो ऐसा कर चुके होते हैं। अगली जगह, अगली जगह वहाँ जहाँ कन्यादान होता है, विवाह का मंडप होता है, वहाँ पर कन्यादान के समय जो कुछ रुपए पैसे जेवर, जो जैसी शादी है, बहुत बड़े आदमी की, अमीर आदमी की है, ज़्यादा पैसा ज़्यादा जेवर, वहाँ ये आसपास घूमते रहेंगे। वहाँ पर जो चाय की कप या अगर गर्मी का दिन है तो कोल्ड ड्रिंक की बॉटल्स उठाने का काम जो टेंट हाउस का आदमी करता है या गार्डन का आदमी करता है, ये लड़के उसी में शामिल हो जाते हैं। जो वहाँ उपस्थित लोग हैं उनको ही लगता है कि टेंट हाउस वाला है। शादी की चूँकि लंबी शादी होती है, तीन चार घंटे की, तो वहाँ चीज़ें सर्व की जाती हैं। छोटे छोटे जो प्लेट हैं, कप हैं, कागज़ वाले कप प्लेट हैं, अगर कुछ दिया गया है उनको तो वो थोड़ी थोड़ी देर में साफ़ उसको वहाँ से ले जाते हैं, कूड़ेदान में डाल देते हैं। और इसी बीच में जरा सी चूक हुई तो वो गहने वाला बैग गायब हो जाएगा। वो बारात के रुकने के स्थान से लेकर और शादी के मंडप तक आप भी निगाह रखिएगा, अखबार में देखिएगा, दोस्तों यारों से बात करिएगा, रिश्तेदारियों में जो शादी हो रही हैं या होंगी या हो गई हैं उनसे बातचीत करिएगा। सौ में से पचास जगह ये घटनाएँ हुई होंगी।
आज की घटना। यदि आपके घर में शादी समारोह है तो आप पूरी सावधानी रखें, वरना ये लिटिल चोर गिरोह आपके शुभ विवाह का पूरा आनंद खत्म कर देंगे। जिसका भी सामान जाएगा उस शादी के दिन जब सब लोग उत्साहित होते हैं, खुश होते हैं, उसके उसके ऊपर क्या बीतेगी आप सोच सकते हैं। अगर लड़की के चढ़ावे का गहना गायब हो जाए तो लड़की वाले पे क्या होगा? लड़का वाला कहेगा इसने गायब करा दिया है लड़की वाले ने। लड़की वाला सोचेगा ये लड़के वाले की करामात है, जबकि वो दोनों इस बात से अनभिज्ञ हैं कि दोनों ही ऐसा नहीं कर सकते। इसलिए आप जहां आयोजन कर रहे हैं, जिस भी मैरिज लॉन में, जिस भी गार्डन में, ये सुनिश्चित कर लें जब आप बुक कराने जा रहे हैं कि वहाँ सीसीटीवी लगे हों, चालू हों, स्क्रीन पर जहां वो देखे जाते हैं या डीवीआर जिसमें रिकॉर्ड होते हैं वो चालू हालत में हो। बारात या घरात यानी आपके जो गेस्ट हैं उनके आने के पहले किसी जिम्मेदार घर के आदमी को जाके ये चेक करना होगा कि फुटेज उसकी आ रही हैं, लाइव फुटेज की नहीं आ रही हैं। अगर टीवी का प्रोविज़न किया है तो एक ऐसे आदमी को, जिम्मेदार आदमी को वहाँ बिठाइए जिसका बहुत इंटरेस्ट न हो कि वो बार बार भाग के मंडप मंडप में जाए या लोगों से मिलने जाए। बहुत से लोग ऐसे आपको मिलेंगे, बुज़ुर्ग लोग मिलेंगे, जानकार लोग मिलेंगे। दूसरा, जब आप वहाँ उसको पैसा देने जाते हैं शादी के लिए, अनुबंध करते हैं, करार करते हैं कि फ़लाँ तारीख के लिए हमको बुक कर दीजिए, वो पैसा आपको बताता है, तो उसे करार और करिए कि आपके मैरिज गार्डन में, मैरिज लॉन में जो सिक्योरिटी के लोग हैं, कोई ऐसा मैरिज लॉन नहीं है जहाँ पर अपने सामान की सुरक्षा के लिए लोग सुरक्षा गार्ड नहीं रखते हैं। वो इंश्योर करेंगे कि बाहर का कोई आदमी, खासकर कम उम्र का, छः सात साल आठ साल का बच्चा अगर घुसता है तो उसको वेरीफाई कर लें। आप उनको बता दें कि लड़के की तरफ से अगर किसी को वेरीफाई करना हो तो फ़लाँ आदमी से संपर्क करें, उसका नंबर दीजिए, और लड़की की तरफ से अगर उसको वेरीफाई करना हो तो फ़लाँ आदमी से संपर्क करिए। और बिना वेरिफिकेशन के इस तरह के बच्चों को वैसे वो शक्ल सूरत से, वेशभूषा से पता लग जाएगा, बातचीत अगर थोड़ी देर के लिए करेगा तो भी पता लग जाएगा, क्योंकि वो स्थानीय नहीं हो सकता। इस गिरोह ने कभी स्थानीय वारदातें नहीं की हैं, दूर दूर वारदातें करते हैं।
जो उनके आइडेंटिफाइड और वेरीफाइड गार्ड्स हैं, उनको ये इंस्ट्रक्शन जहाँ आप किराए पर जिस गार्डन को या लॉन को ले रहे हैं, ये इंस्ट्रक्शन करा दें कि इस उम्र के बच्चे जहाँ कहीं आपको दिखाई दें, उसको प्यार से, हो सकता है वो घर का हो, हो सकता है वो बारातियों से हो, इसलिए प्यार से उसको वेरीफाई कर लें। एक दो को वेरीफाई करेंगे, गैंग के अगर दूसरे लोग हैं वो अपने आप ही भाग जाएंगे। कन्यादान या शगुन का पैसा रखने वाला जिम्मेदार आदमी हो, आपकी जान पहचान का आदमी हो, और जहाँ भी शादी का मंडप है या जहाँ पर जयमाल का स्टेज बना हुआ है और आप निश्चित कर रहे हैं या आपको पता है कि यहीं पर उसको इकट्ठा करने वाला आपके परिवार का आदमी रहेगा, सीसीटीवी का फोकस फोकस वहाँ पर करा दें। जहाँ भी वो मेज़ लगाकर लोग शगुन का पैसा ले रहे हैं वहाँ पर भी सीसीटीवी का फुटेज हो, फोकस हो। जहाँ होटल के कमरे में आप बारात के लोग आए हुए हैं कन्या पक्ष को देने के लिए, जो चढ़ाने के लिए जेवर इत्यादि रखा हुआ है, कपड़ा रखा हुआ है, वहाँ पर सीसीटीवी का फोकस करा दें। जहाँ वो लिखते हैं, पैकेट रखते हैं, वहाँ करा दें। जहाँ मंडप में शादी और कन्यादान का सामान रखा जाएगा वहाँ फोकस करा दें। और स्टेज पर जहाँ वो पैसा रखा जाता है वहाँ भी फोकस करा दें और आदमी जिम्मेदार हो। बहुत से तरीके हैं, समझते हैं लोग कैसे उनको पैरों के बीच में दबा के रखिए, आप किसी दूसरे को बता के रखिए कि निगाह रखेंगे, क्योंकि वो भी आदमी है। मान लिया उनके पहचान का कोई आया वर वधू को कुछ आशीर्वाद देने या फ़ोटो खिंचाने, दस सेकंड के लिए भी अगर निगाह उनकी उस बैग से हटेगी तो वो बैग गायब हो जाएगा। बारात के रुकने के स्थान पे मैंने बता दिया है। बारात जब चलती है, किसी बारात में दो चार वीडियोग्राफर कंधे पे कैमरा लिए हुए आपके आसपास, बिल्कुल अगर आप नाच रहे हैं, नाच चुके हैं तो ज़बरदस्ती खड़ा करा के एक बार और नाच लीजिए, मुझे फुटेज चाहिए। तंग करते हैं ये। उनको ये बता दीजिए कि एक वीडियो कैमरा छोटा ही सही, हैंडीकैम ही सही, बारात में बाहर के लोगों पर नज़र रखे। बाहर के लोगों का मतलब ऐसे लोग जो सिर पर वो लाइट्स लेकर जा रहे हैं, ऐसे लोग जो ड्रम वहाँ बजा रहे हैं शादी के, जो नगाड़े बैंड नगाड़े वाले होते हैं, ऐसे लोग जो बैंड बाजा, जो पार्टी होती है ब्रास बैंड की, वो, या जिस समय लोग वहाँ पर नाच रहे हों, डांस कर रहे हों, गाना बज रहा हो ज़ोर ज़ोर से, वहाँ बाहरी आदमी या छोटे छोटा आदमी, बड़ा आदमी अगर दिखाई पड़ता है तो उसको ज़रूर देखें, उस पर निगाह रखें, उनकी वीडियोग्राफी करें, तो कम से कम ये तो पता लग जाएगा कि किसी बाहरी आदमी ने पर्स निकाला है या बाहरी आदमी ने छीनने की कोशिश की है।
एक कैमरा बेशक वो हैंड और घर का आदमी हो आपको तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। प्रोफेशनल लोग अपना शादी से संबंधित रिकॉर्डिंग करते होंगे, लेकिन बाहर के लड़कों, बाहर के इस तरह के उचक के गिरोह, लिटिल चोर गिरोह के जो सदस्यों पर निगरानी के लिए एक छोटा वीडियो कैमरा ज़रूर रखें। ये सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे ही मैंने वो खबर पढ़ी सोबतिया बाग और कल्याणी देवी के दो विवाह समारोहों में हुई घटना की, तो जो यंगस्टर्स से परिवार के बच्चे थे, कम उम्र के 20, 22, 23 साल के, उनको बिठा के सब आए ही वैसे मिलने के लिए, बहुत दिन बाद, मामा था मैं सबका, बहुत दिन बाद आए तो उनको बताया कि बेटा इस इस तरह की देखो ये खबर निकली है और ये तो दो ऐसी जगह की निकली है, एक तो जेब काटने वाली और दूसरी कन्या उसके जो जयमाल के मंडप में जो पैसा इकट्ठा होता है उसके बैग ले जाने वाली। लेकिन ये शुरू होता है जब बारात आती है उससे और कन्यादान तक। तो इसका जहाँ शादी नंदलाल गार्डन में शादी थी तो वहाँ जाके उनको बता दें, सीसीटीवी के कैमरे के फोकस को देख लें, सीसीटीवी के डीवीआर को देख लें, काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। और बच्चों ने बड़े उत्साह से, बड़ी मेहनत से, जब से बारात आई और जब तक बेटी भांजी विदा नहीं हो गई तब तक उन्होंने पूरी निगरानी की। और लिटिल चोर गिरोह अगर आया होगा तो वारदात नहीं कर पाया, हो सकता है आया ही न हो, कोई और पार्टी में वो दांव लगा रहे हों, लेकिन कोई वारदात नहीं हुई। आप भी पूरी सतर्कता बरतें, क्योंकि इतना सब बताने के बाद भी अगर किसी किस्सागोई परिवार के किसी व्यक्ति के साथ या किस्सागोई परिवार के यहाँ होने वाले किसी समारोह में अगर ये बात हो जाएगी, अगर इस तरह की घटना हो जाएगी, तो इसमें मेरी और किस्सागोई परिवार दोनों की बदनामी होगी कि सब कुछ जानते हुए भी ये घटना हो गई। मुझे आशा है कि आप मेरी इस बात से सहमत होंगे। इसके अलावा भी अगर कोई आपको विवाह के संबंध में, विवाह कार्यक्रम में होने वाली किसी घटना के बारे में जानकारी हो या आपके जानकारी में कहीं घटित हुई हो तो मुझे मेल करके ज़रूर बताइएगा, मेरा भी ज्ञान बढ़ेगा। मेरी मेल आईडी वही पुरानी, Rajesh Pandey sixty one, R A J E S H P A N D E Y six one at the rate of Gmail dot com है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।